किसान आंदोलन का आज रविवार को 13वां दिन है। पंजाब के किसान शंभू और खनौरी बॉर्डर पर डटे हुए हैं। उन्होंने दिल्ली कूच का फैसला 29 फरवरी तक टाल दिया है। किसानों का कहना है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती, तब तक वे घर वापस नहीं जाएंगे। आज किसान शंभू और खनौरी बॉर्डर पर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को लेकर एक सम्मेलन करेंगे। इसके द्वारा देश भर के किसानों को जागरूक करने की योजना है। इसमें एक्सपर्ट आकर डब्ल्यूटीओ के नुकसान बताएंगे। उधर हरियाणा के सात जिलों में मोबाइल इंटरनेट पर लगी रोक हटा दी गई है। अंबाला, कुरुक्षेत्र, कैथल, जींद, हिसार, फतेहाबाद और सिरसा में 11 फरवरी की सुबह 6 बजे से इंटरनेट बंद था। इसके अलावा किसानों के दिल्ली कूच को देखते हुए 11 दिन से बंद दिल्ली के टीकरी बॉर्डर और सिंघू बॉर्डर को अस्थायी तौर पर खोल दिया गया है। टीकरी बॉर्डर पर दिल्ली पुलिस के लगाए कनेक्टर और पत्थर हटाए गए। हालांकि शुरुआती तौर पर एक साइड की सड़क खोली गई, साथ ही झांदौड़ा बॉर्डर पर भी एक साइड आवाजाही शुरू की गई है। इससे दिल्ली आने जाने वाले लोगों को राहत मिली है।